नमस्कार, हिंदी साहित्य वारता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ दोस्तों UGC NET हिंदी में आपका जो पांचवा यूनिट है वो है आपका हिंदी कविताईं इसमें हम आज देखेंगे सुदामा पांडे धुमिल की एक छोटी सी कविता रोटी और संसद आप सब लोग जानते हैं रोटी और संसद कविता जो है वो धुमिल के कावे संग्रह कल सुनना मुझे सुदामा पांडे धूमिल के जो कावे संग्रे रहे हैं उसमें संकलित है एंड सुदामा पांडे धूमिल ने कल सुनना मुझे के अलावा दो अन्य संग्रे भी रचे हैं जिसका एक का नाम है सुदामा पांडे का प्रजरंत्र और तूसरा है संसत से सड़क तक तो ये तीन चो कावे संग्रे रहे हैं सुदामा पांडे धो मिलके इनमें से जो रोटी और संसद नामक कवीता है ये कल सुनना मुझे नामक कावे संग्रे रहा है उससे ली गई है इस कवीता में देश की जो प्रमुक समस्या गरीबी है इसके संदर्म में ये लिखी गई है इसमें इनकी जो प्रगतिवादिता का जो स्वर है वो देखने को मिलता है और देश में जो समाजिक विशमता है जिसके कारण गरीब और अधिक गरीब होता जा रहा है और जो पूझी पति वर्ग है या जो उच वर्ग है उन दोनों के बीच की जो खाई है वो क्या है वो इस चोटी सी कविता में इन्होंने बताने का प्रियत्न किया है और इसमें ये बताया गया है कि जो सर्वहारा वर्ग है सर्वहारा यानि कि जो आपका जो सब कुछ हार चुका है उससे रोटी का अधिकार भी कहीं न कहीं छीनता जा रहा है और इसी कारण आम आदमी की ताज है तो चलिए देखते हैं इस कवीता की थोड़ी सी यहां पर पंक्तियां और उसकी व्याख्या करने की कोशिश करते हैं यहां पर देखिए पहले कवीता क्या है इसमें लिखा गया है रोटी और संसद एक आदमी रोटी बेलता है एक आदमी रोटी खाता है एक तीसरा आदमी कौन है मिरदेश की संसद मौन है यहाँ पर देखिए सुदामा पांडे धोमिल जी ने हमारे सामने एक गरीब जो आदमी रहे देखना उसके जो मारमिक दशा है उसका चित्रन किया है और पूछा गया है कि एक आदमी रोटी बेलता है यहाँ पर रोटी बेलने वाला जो आदमी है देखिए वो कैसा आदमी है वो कहीं न कहीं जो आपका मजदूर आदमी है जो क्या कर रहा है रोटी पाने के लिए जो है वो कड़ी मेहनत करता है तो रोटी बेलने वाले से मतलब यहाँ पर है कि जो इनसान अपने अजीव का कमाने के लिए दिन रात रहता है जो कामगार वर्ग है वो यहां पर बताएगा है जो रोटी बेलने का काम करता है लेकिन एक दूसरा आदमी है जो रोटी को खाने वाला आदमी है और तीसरा आदमी है जो रोटी से खेलता है ना तो उसको वो खाता है ना उसको बनाता है और यहां पर इस तीसरे आद आदमी के हाथ में ही सारी बागडोर है, संसर भी इससे क्या है, किसी से ही है, ठीक है, तो ये है हमारे सत्ताधारी, जो आदमी एक तो वो खुद ही है, दूसरा इसमें जो पूंजी पतिव हैं, और तीसरा जो अपसर शाही हैं, इस प्रकार के जो लोग हैं, वो तीसरे आदमी हैं जिसन से जिनोंने गरीबों के रोटी जो है आज के समय में छीन दी है तो यहां पर पहली बात हो गई कि एक आदमी रोटी बेलता है बेलने वाला आदमी हो गया जो कड़ी मेहनत करता है एक आदमी है जो उनकी उस मेहनत को केवल और केवल आराम से खाता है उसका ठीक है मतलब वो ज़्यादा मेहनत नहीं करता है ठीक है मेहनत किस से करवाता है आम आदमी से करवाता है लेकिन उसका काम है सिर्फ उस रोटी को खाना ठीक है अब यहां पर ज्याद रखना है आपको की ये जो आपका रोटी बेलने वाला आदमी है ये मजदूर है, सर्वहारा है या इसे आप शोशित वर्ग का नाम भी दे सकते हैं, जो मजदूर की बज़ा से ही आप देखते हैं, पूंजी पती जो है वो क्या होता है, इतना बड़ा पूंजी पती बन जाता है ठीक है, वो अपना पूरा का पूरा जो समराज्य है वो स्थापित करता है ठीक है और किसकी वज़ा से उसी गरीब सरवहारा की वज़ा से ठीक है लेकिन ये जो इतना बड़ा भाग है देखना राश्टर का ये चिंतन के दाइरे से बिलकुल ही बाहर है क्योंकि इसके बारे में कोई सोचता ही न योग करते हैं ठीक है तो ये जो सारी चीज़े हैं यह यहाँ पर याद अख लिनी है दूसरा जो वर्ग आता है देखिए वह किसका है वह आपका जो उपभोगता वर्ग है जो अब तक सिर्फ और सिर्फ क्या है ना तो वह जादा संघर्ष करता है लेकिन फिर भी वह इन सु सुविधाओं का उपभोग करता है ठीक है एंड जो आप देखते हैं कि जिन लोगों का पेशों मतलब जिन पेशों को श्रद्धा से लोग देखते हैं उनका आदर करते हैं जैसे डॉक्टर हो गया वकील हो गया मतलब ये भी कामगार की हिस्तिती में है लेकिन फिर भी इन की जिन्दगी अच्छे से नहीं चल सकती तो दूसरा वर्ग हुआ यहां पर एक आदमी है जो रोटी खाता है खाने का मतलब है को उसकी जिन्दगी पहले वाले वर्ग से कहीं न कहीं थोड़ी सी ठीक है पहले वाला जो है दिन रात कड़ी मेहनत करता है लेकिन जो दूसरा तरफ अपने ही काम के लिए वो किन का सहरा लेते हैं उसी मजदूर और शोशित वर्ग का सहरा लेते हैं और उनके जो दाने दाने के मोताज हैं उनसे ही वो भी काम करवाते हैं ठीक है तो ये हो गया दूसरा आदमी जो उपभोगता वर्ग का है अब आता है तीसरा आदमी जो रोटी से खेलता है वो है आपका मुनाफा खोर उसको कोई फरक नहीं पड़ता कि एक गरी भोग से मर रहा है या जी रहा है बस उसको अपना मुनाफा चाहिए उसके पाथ जो पूझी है वो और होनी चाहिए क्योंकि उससे बता है रोटी तो उसे मिल ही जाएगी ठीक है रोटी मिलने का मतलब है कि उसके जीबिकटो चली रही है तो वो उसको और जाधा उसी के पीछे भागा हुआ है पूंजी के पीछे ही तो इसमें आपके जो पूंजी पति वर्ग है सताधारी लोग है, मुनाफा लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक डॉंग ही है। ठीक है ये आम जन समाने के साथ ऐसा सही माईने में नहीं है जैसा कि आज आज भी देखते हैं कि आज भी हमारे भारत वर्ष में जो पूझी पती हैं, जो सत्ताधारी लोग हैं वो मतलब ये बताते हैं कि आपको data free में दे देंगे लेकिन indirectly आपसे वो बहुत सारा शोर्षन जो आपका कर लेते हैं यही चीज यहां पर इस कवीता के माध्यम से बताने का प्रियास किया गया है यह कहता है कि जो यह लोग हैं यह आते रहते हैं और गरीबों की तर क्या करते रहते हैं अपना जीवन जो है वो ऐसे ही चलाते रहते हैं और यहां पर जो सुदामा पांडे धुमिल रहे हैं यह उसी संसद से पूछ रहे हैं कि यह तीसरा आदमी कौन है वही कि जो सिर्फ रोटी से खेल रहा है जो मजदूरों का जो दलितों का जो किसानों का जो कामगार वर्ग का लगातार शोशन कर रहा है मैं पूछता हूँ यह तीसरा आदमी कौन है मेरे देश की संसद मौन है यानि कि यहां पर जो भारतिया लोकता अंत्रिक वेवस्ता है उसमें जो है कवी, जो चुनाब विवस्ता है, उसकी भी पोल खोल कर रख देता है, ठीक है? तो ये एक छोटी सी कवीता है, जो प्रगतिवादी स्वर को लिए हुए है, कि कवीता जो है वो सिर्फ और सिर्फ क्या है? हमारे मनुरंजन के लिए नहीं है, बलकि संसद और सडक का सीध सा यहां पर क्या है मतलब एक संबंद बताया गया है कि जो कामगार व्यक्ति है उनकी वज़ा से ही संसद है लेकिन संसद जो है वो उनी को ही क्या कर देती है उनी को ही दुदकार देती है यह चोटी सी कवीता है इस कवीता की व्याक्या करने की यहां पर हमने कोशिश की है झाल झाल